हेलो फ्रेंड्स, Anjana's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ दही भिंडी मसाले की receipe. बहुत ही आसान है बनाना। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो में कोई कमी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं वीडियो में सुधार करने की कोशिश करूँगी। और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। दही भिंडी बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को दो तीन पानी से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ लें ताकि इसमें पानी ना रहे। अब इसे आगे और पीछे वाला भाग को काट लेंगे। भिंडी को दो टुकड़ों में कट कर लेंगे और भिंडी को बीच से चीरा लगाकर सारे भिंडी को इसी तरह काट लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। एक बर्तन में दो चम्मच दही लेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर सभी को मिला देंगे। दही में मसाले मिला दिए हैं। मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिए थे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए तो हम इसमें तेल डाल देंगे। इसमें दो चम्मच तेल डाल दिए हैं। पहले भिंडी को फ्राई करेंगे। पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। भिंडी फ्राई हो गया है। जब ऐसा कलर आ जाए तब भिंडी को निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे। तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। दो हरी मिर्च बीच से चीरा लगाकर डाल देंगे। यहाँ पर मैं बिना लहसुन प्याज वाली सब्जी बना रही हूँ। आप प्याज लहसुन भी डालकर बना सकते हैं। अब इसमें मसाले वाली दही डाल देंगे। डालकर लगातार चलाते रहेंगे। मसाला भून गया है तो इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और मसाला को भुनेंगे। गैस मीडियम रखेंगे। मसाला भुन गया है। अब इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। ग्रेवी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब इसमें फ्राई किया हुआ भिंडी डाल देंगे। ढक कर छः से सात मिनट तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम धीमी रखेंगे जब तक भिंडी अच्छे से पक न जाए। आठ मिनट के बाद ढक्कन हटाकर देखेंगे और इसे हल्के हाथों से चलाएंगे। भिंडी अच्छे से पक गई है। गैस बंद कर देंगे।
ठंडी होने के बाद ग्रेवी और गाढ़ी हो जाती है। अब चलते हैं सर्व करने के लिए। ये हमारी लाजवाब भिंडी की सब्ज़ी बनकर तैयार है फ्रेंड्स। सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकालेंगे। ये सब्ज़ी आप पूरी पराठा चावल के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है।
इस तरह एक बार भिंडी की सब्ज़ी ज़रूर बनाएँ फ्रेंड्स। अगर मेरी receipe पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends, thanks for watching.